यह क्लास तेंथ का चैप्टर वन का जो है पार्ट फाइव है और हम लोग देखरें थाट जो पॉइंट है ता एज ऑब रिविविशन एज ऑब रिविविशन करांती कारी का यूट या 1830 से लेकर 1848 ये 18 सल में यूरोप में क्या क्या हुआ जैसा कि आम पीछले वीडियो में देखा कि जो लिविलिविल थे उदर्वाधी थे उदर्वाध्य थे वो लोग चाहते थे कि सी तरह से या जो about Pi लंए की राष्टवादी थे कि वे चाहते थे किसी तरह से करांती का जो करांती है वो पूरे यूरोप में पहले तो अज कंज वेटी थे उदरवादी थे जो चाहते थे कि राजा हो अपना सक्ती बढ़ाते जा रहे थे और दूसरी और जो उदरवादी लिविलिजम एड नेसलिजम कैंप टू इंग्रीजिंग में एसेट भी तर रेविलियोशन इन मेनी रीजन अप यूरोप, यूरोप के छेत्र में करांथी पहते गही तर फिक्रांथी फेटे इन अंग्रोप है जो इतालियन इन जर्मन इस्टेट पर जो रहे हो, यह भी जो ऑटोमन इंपार का जो प्रोविंसेज था आइलेंड का प्रोविसेज च्हेत्र था या पॉलिंन का छेत्र वहां भी मने की रीवलिजन री चाहत सब को कारून के सांदें ब्रावार हो यह नेसलिस थे जो चाते थे कि पून रूम से स्वतनता हो तो बिलोमें टुधा एजुकेटिर हो मिडिल क्लास मुंप पढ़े लेखे लोंग थे एमंग हों चाहे वो प्रोफेसर हो इस्कुल टीचर हो कालर्क हो मेंबर अफ तक कामर्श था इक बहुत घटना बढ़ा बड़ी घटना सुन चाहे एक प्रेज दीनकों से बाद पहला बिद्रो हो आठ है और यह बार्गोर्ण किंग्स के खिराव गए था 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 तबॉर्गोर्ण कींग्स के खिलाफ हो था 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 था। तो we are now overthrown by the liberal revolutionary who is installed a constitutional मुनार्की जो उदरवादी थे, करांतिकारी थे, उन्होंने इसको तक्ता प्लट किया, अब यहाँ देख रहे हैं कि मुनार्की, constitutional मुनार्की जैसे ब्रीटेन में है, वहाँ पर महरानी भी है, मने कि कोई निर्जा बेद भी है, लेकिन वहाँ पर प्रा और लूइस फ्लेप को इसको पहला हेड बनाए गया, यह देख रहे हैं कि 1830 में, अब यह जो आश्रिया के जो chancellor थे, जो मेटनेक, उन्होंने फिर कहा कि वेन फ्रांस इसने जब फ्रांस चीटता है, तो वंस रिमार्क, दर रेस्ट आफ यूरोप कैस्कोल्ड की पूरो The July Revolution spark in uprising in uprising in bruceus moha, which lead to bruceus moha, which lead to bruceus breaking away from the United Kingdom of the Netherlands, and even that mobilized nationalist feeling among the educated elite across Europe was the Greek war of independence, अब यह इंपोर्टेंट है, ग्रीक जो की उनानी था, यह उनान के लोग को मने कहा जाता है, जहां पसिंग अंदर था, उलंपी स्वतंतर की लड़ाई रड़ी, जो की वहां पर देखें की यह जो ऑर्टोमन इंपार में था, तो ग्रीस हैस बिन पार्ट अपर्टोमन इंपा लोग चल अधार से , जो भीर्वह स Normally in Greece, connect to support from other Greeks living in exile , 8 samh ला वे इंपार निर्वांता जो निकाल दिया गया था, उनका भी सपोर्ट मिल सपोर्ट मिल साथ भाम सपोर्टोमन उस 이렇게 हो जो लिभ़िए को अश्यëंत खीं से आसियिंन्यून दिद गरीशा सब्सक्राइब करते थे तो पोएट आर्टिस्ट लाउड़ेट यहां पर प्रसंसा करने लगे ग्रीक्स एज ग्रेटल आप दे इरोपियन सिब्लाइशन की इरोपियन सभ्याता का जूला है कि वो बतलाते हैं लोगों के की स्ट्रा से करना मोबलाइश पॉब्लिक अपॉनियन तो सपोर्ट इस स्ट्रेगल अगेंस्ट मुस्लिम इंपार की मुस्लिम वहां पर पूरा इतना ओर देश कभ्या कर रहा था उसके खिलाप हो गया इंग्लिस पोई जो अंग्रेज कभी थे तो यहां पर जो लॉर्ड वाइरन और्गनाइज फंड्स एंड लेटर वेंट फाइट इंदवार उसने फंड की विवस्ता किया और यूद का निर्तित तो किया और वेर ही डाइट और फीवर इन 1824 अठाराश जोविस उनकी बु इंडिपेंडनेट नेशन कि ग्रीश को स्वतंत राष्ट मान लिया क्या यह आप इसको समझना होगा इसको याद रखना होगा कि ता ट्रीटी आप कॉंस्टिनेफोर आप 1832 अब हम लोग देखते हैं रोमांटिक इमेजनेशन और नेशनल फिलिंग रोमांटिक होग या कि कि जो राष्टवात का जो उदय हुआ तो सिर्फ एक और भी कारण थे हुए जिसमें एक इंपोर्टन था कल्चर जो संस्कृति प्लेट एन इंपोर्टन रोल इन क्रियेटिंग एडिया अपनेशन कि राष्ट की परिकरपना के लिए एक कल्चर संस्कृति भी भागता है रूमार कोला कंको सक आण आजल कि इंबत हो किर्थरों डेशन हो उन्पकरफन एक अर्टन आजलेशन किर्पने। यह हुआ राष्टे मार्मान आइटो ऌठाय के घ्री traffिट the प्लेट आखना क्रेओर मुर्टन एक इंख्ञार एक चीज प्या जो रूमान आजलेग आखें जो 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 ग्रोर्पिकिशन अपर इसित्स की सिटुप प्रागि थे कि अच्युट नहीं अच्छानः किया कि जो तर्क और जो बिज्ञान हैं उसका जो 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 ग्रेशना कि अलोचना की रुमानिटिजम ने और कहा कि उसको यहां परागि अदेखते भी है एण फोकॉस इं सेंस आफ सेयर्ट, कलक्टिव हैरिटेज जो बिजासत था, सब उस पर मर मिटने लगे, एक रूफ हुए, और कॉमन कल्चर पास्ट अब इस पिक्चर्स को देखेंगे, तो यहां पर यह जो पिक्चर्स है, यहां देख रहे हैं, तो इसके बारे में क्या कहा रहा है, तो यहां पर तेयरा मासाकर, मासाकर मने नरसंखार अदमी को मारा गया रहा, और क्या, क्याओ, यहां पर जो है क्याओस, और क्याओस जो है यूजिन डेलाग क्रोवा, जो इजिल डिरकडा 1824 में, क्याओस सहर में वहां पर नर संखार बाता Люб adult, कि च önहां प्रेंटर जो व्हों को प्रेंटर जो व्हों प्रेंटेट हैं जो सको फ्रेंटर मुंते बंहें वॉक का यह इनputer खोजये। आगल इंजया सकते बंदियुक्त निरह इस उच्चा वैंग 6450 म we learn in k l hacka 9 इंसिदेंट इन्विस 20,000 ग्रीक्स की बीस्टार ग्रीक्स वेर सेट तू है तू किल्ड भाई तूर्क्स जो मने की यह जो क्याओस है यहां के जो मने की अधीफ है वह पर तूर्क के दौर मारा गिया ग्रीक्स दौर्क की बीविड करें अलग लग कलरमें दिखा गया है जोट इक जूट वह प्रेटिंग सेंपरी फोतागरिक्स जैसे इसमें अगर आपको और करेगा तो बलू कलर यह जो रेड और इस अभमेस लेडिस को दिखा गया है ताकि वो इमोशन सो किस तरह से सोच जै तो दिखाया गया।। प्रृमांस्टिक यारमन ओपिछ। यहान करना है यहान करना है यहान तो यहान आपर Godfried, जो जर्मन तासनिक थे उन्हें किया है जर्मन जो यहां गॉर्टफिर हर्डर जो धहा था था सवी यह फॉर्टिपोर शेया थे लिए तरी तरी नेरी में थे थे हैं थे लिन देखलने कृश्टर्ड आम आद्म ही आपको कृच्छर्ड दिखा गा और इसको को घरमन दासप तोक आ जाता है इट वस थ्रू फॉक संग जो लोग गीत है या फॉक पोईटरी लोग कभीता है या फॉक डांस लोग मिरत है that the true spirit of the nation के एक रास्ट जो की जर्बन में उसको बोल गिस्ट कहा जाता है वास पॉक्राइस को मने की फेमस करनागा पॉक्राइस so collecting a collective collective and जो culture है उसको ले नगा recording these form of fog cultures जो हम लोग संस्क्रित है was essential to project of the nation building तो यहाँ पर जो था यह रास्ट को बनाने की चर्चा केगे the emphasizeses of the vernacular language की बहुत सरे जो भासा होगे collection of local fog layer लोग जो मने की जो मूह से बोले जान मी कथा होगे was not just to recover an ancient national street परंपरागत जो के यह थी spirit थे but also to carry the modern nationalist message to large audience who were mostly illiterate की जो अनपण थे उनको बताने के लिए उसी को परंपरा को लेकाए गया this was especially so in the case of Poland Poland which has been patronized in the end of the 18th century by the great power जो के पोलेंट को बांट दिया गया थे रास्षा पुरुसिया जो के 18-15 के बाद इभेन तो पोलेंट नो लोंगर एक्जिस्टि राजन इंडिपेंडेंट ट्रेटरी की वो अपस्वतन छेतर नहीं था national feeling were kept alive through music and language संगीत और भासा के नदर उसको सब के जो पोलेंट के जो रहने वाले लोंगते पॉलिस लोंगते उसमें जगाया गया जो उसमें से इंपोर्ट था कैरोल कॉर्पिस्की फर एक्जांपूल सेलेटिंग नेशनल स्ट्रेगल थूरू थीज ऑपेरा उनका एक टीम था जो संगीत का जो अर्केस्ट्रा था उससे उनने बताया टर्निंग फोल्ग दंस लाइक था फोलोनाइस एन मुजुरका की दो फोल्ग दंस लोक निर्थ था जो पोलेंड का जासा था पोलनाइस और मुजुरका इंटू नेशनलिस सेंबर और वो राष्टिय चिन बनिया लैंग्वेश और भासा कभी इंपोर्टेंट वा तू प्लेड एन इंपोर्टेंट रोल इन डेवलपिंग नेशनलिस सेंटिमे किया था रस्यान लैंवेज वाज इंपोर्टेंट वाज रस्यान लैंवेज को सब्देग अटा दिया था रेकिट इन 1831 अठारास्व एक्टिस में आर्म ट्रिवलियन एक बित्र हुगा अगेंस रस्यान रूल टुग प्लस वीच वाज अल्टिमेटली क्रस्ट इसको दव अठाबाद में रस्यान लुग फ्लोएंग इस मेंबर अफ तरह कलर्जी चो कि मने चर्च व्लम टेहिं पोलेंड बिगें टू लैंग्वेज अग्वेज अग्वीपन अपन नेशन लेजिस्टिंस यो कि पोली सम्ग चर्च के पाधरी थे और फिर से पोलीस भासा का अगेंश्या बहां से नहीं प्लाने क्ले बोलने क्ले तो तो यूज अपोलीस कैम टू इस इंबल आप इस टेगर अगेंश्या डॉमिनिशन कि रस्या डॉमिनिशन खिराब यह मने कि एक सिंबल माना गया तो यहां से आप यह भी पार्ट खतम होता है नेक्स वीडियो में देखेंगे हंगर हाट्षिप और पॉप्लर रिपोल्ट की कौन-कौन फेमस था था थैंक्यों